Welcome to Nai Subah Kahani Ghar. Kahani Ghar.
Nai Subah Tales, narrated by nismaalam.
प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। Nai Subah Kahani Ghar में खुश आमदीद। मैं हूँ nismaalam और आज हम सुनेंगे कहानी मगरूर घोड़ा। एक सौदागर के पास एक गधा और घोड़ा था। सौदागर गधे पर चावल और दाल की बोरियां लाद कर मंडी लेकर जाया करता था। सौदागर को पैदल चलना बहुत अच्छा लगता था। वो घोड़े को अपने साथ लेकर जाया करता था, लेकिन घोड़े पर बहुत ही कम बैठता था। ये देखकर घोड़े के अंदर गुरूर आ गया और घोड़े ने गधे से कहा, मालिक तो मुझसे बहुत प्यार करता है, मगर तुमसे ज़रा सा भी प्यार नहीं करता, बल्कि तुम्हारा तो एहसास भी नहीं करता। तुम पर तो बेशुमार बोरियां और कभी कोई सामान तो कभी कोई सामान लाद कर लेकर जाया करता है, मगर मुझे देखो मेरा कितना ख्याल करता है। गधा कहने लगा, मैं तो मेहनत करता हूँ, तुमने नहीं सुना कि मेहनत में अज़मत है। घोड़े ने कहा, हम्म, जी बहलाने के लिए ख्याल तो अच्छा है गालिब। खैर, तुम मेरी आज़ादी से जलना नहीं, मैं तो बहुत खुश रहता हूँ। एक दिन सौदागर ने गधे पर इस कदर सामान लादा कि गधे के पाँव में मोच आ गई और मालिक ने कुछ सामान घोड़े पर रख दिया। घोड़े ने कहा, मुझे तो ऐसा लगता है मालिक गधा ड्रामा कर रहा है। लेकिन जब मालिक ने गधे का पाँव देखा तो उसके पाँव में वाकई मोच आ गई थी और सारा का सारा सामान घोड़े पर कुछ दिनों तक लाद कर लेकर जाने लगा। इस तरह जब तक गधे के पाँव में मोच आई हुई थी, गधा आराम करता था घर पर और सारा सामान मालिक घोड़े पर लेकर जाया करता था और घोड़े का गुरूर इस तरह से ख़त्म हो गया। इसीलिए तो कहते हैं बच्चों कि गुरूर का सर नीचा होता है। Nai Subah Kahani Ghar में इतना ही। मिलते हैं फिर मज़ेदार नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।